हेलो गाइस, कैसे हो? तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मेरे बहुत सारे मेरे वर्कर भाई ने ये सवाल पूछ पूछ कर मुझे परेशान कर दिया। ऑलरेडी एक दो वीडियो खुद मैं बनाया था कम से कम 3-4 साल पहले, ठीक है, कि ये यूएई में जब स्टार्टिंग में आप जाते हो दुबई में तो वर्कर की सैलरी कंपनियां कितनी लगाती है। मैं ज़्यादातर आपको मालूम है कि मैं कंपनी से रिलेटेड ही इस चैनल पर वीडियो अपलोड करते रहता हूँ, सिर्फ मैं अपने वर्कर भाई के प्रॉब्लम के सोल्यूशन के लिए, क्योंकि कोई भी वर्कर को घर बैठे बैठे कंपनी का डिटेल पता नहीं चलता, इसलिए मैं उस पर ही वीडियो बनाता हूँ। और आपको भी अगर कंपनी के बारे में कोई भी डिटेल चाहिए तो चलता वीडियो भर में 4 अंक का कोड आएगा, उस कोड के साथ कमेंट करो, आपका भाई ज़रूर रिप्लाई करेगा। तो दोस्तों मेरे बहुत सारे शायद I don't know नए भाई लोग जाने वाले हैं इंडिया से, पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, नेपाल से, वो लोग बोलते हैं कि फ्रेशर जो होते हैं या फिर स्टार्टिंग में यूएई में दुबई में सैलरी कितनी देती है। तो जो भी बताऊंगा दोस्तों अपने 12 साल का एक्सपीरियंस बताऊंगा, एजेंट क्या बोलता है आपको, यहाँ पे लोग रहने वाले क्या बोलते हैं वो तो I don't know, मुझे पता नहीं, बट एक्चुअली जितनी सैलरी मिलती है वही जस्ट आप लोग के साथ एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो देखिए सबसे पहला जो स्टेप है दोस्तों वो ये फैक्ट, और हर वीडियो में ज़्यादातर वीडियो में ये मैं बताया हूँ, फिर भी मैं आपको बता दे रहा हूँ कि देखिए जैसे ओमान है, कतर है, सऊदी है, बहरीन है, इस कंट्री में देखो मिनिमम सैलरी का रूल पास है, ठीक है, बट अभी तक यूएई दुबई में ये मिनिमम सैलरी का रूल पास नहीं है। इसलिए कंपनियाँ क्या करती है कि मनमानी करती है। अगर आपको 500 दरम में आप एग्री हो गए और आपने एग्रीमेंट पेपर पर साइन कर दिए तो आपकी सैलरी 500 दरम ही लगेगी, उससे गवर्नमेंट को कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसलिए आपको साइन करने के टाइम एग्रीमेंट पेपर ज़रूर देखना है कि उसमें आपकी बेसिक सैलरी कितनी कंपनी लगा रही है, ट्रांसपोर्टिंग दे रही है कि नहीं, रूम दे रही है कि नहीं, टिकट अप एंड डाउन की देगी कि नहीं, ग्रेजुएटी दे, ये सब डिटेल पूरा होता है दोस्तों अरबी और इंग्लिश में। आपको नहीं पढ़ना आता है नो प्रॉब्लम, आप किसी का सपोर्ट ले लें, बट एग्रीमेंट पूरी तरह पढ़ लें, उसके बाद ही साइन करें। इसलिए यूएई में दोस्तों ज़्यादा वर्कर फंसते हैं। तो कंपनियां चाहती हैं कि जितना भी कम से कम सैलरी में वर्कर काम करें उन लोगों के लिए तो अच्छा है। तो इसलिए दोस्तों ज़्यादा से कम से कम सैलरी अभी यूएई में इस ये प्रॉब्लम की वजह से है। हाँ, जो तेज़ हैं और जो काम को नॉलेज है अच्छा है तो वो लोग एग्रीमेंट साइन ही नहीं करते हैं, बोलते हैं इतने कम सैलरी में मैं साइन नहीं करूँगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा देखिए कंपनी अभी लेटेस्ट में बोल रहा हूँ 800 दरम से हेल्पर का दोस्तों 800 दरम से लगभग स्टार्ट है और 1000 दरम तक यही सैलरी मिलती है हेल्पर का, फ्रेशर का, ठीक है। और जो काम सीखे हुए बंदे हैं जैसे प्लम्बर है, इलेक्ट्रीशियन है, वेल्डर है, फिटर है, फैब्रिकेटर है, ये सब का दोस्तों 1000 दरम से, ठीक है, जो जैसा इंटरव्यू पास करता है 1000 दरम से 1500 के बीच में सैलरी होता है। मतलब 20,000 इंडियन मनी से लेकर 30,000 के बीच में, ठीक है, यही सैलरी होता है। और हेल्पर का 16,000 से 20,000 के बीच में। बहुत सारा लोग आपको लालच देते हैं कि वहाँ जाओ ओवर टाइम का ज़्यादा पैसा मिलेगा, आप ज़्यादा कमा लोगे, ऐसा कुछ। तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। कंपनी के पास अगर ज़्यादा अर्जेंट काम होता है तभी ओवर टाइम चलता है, अर्जेंट काम नहीं होता है तो फिर नॉर्मल ड्यूटी। तो आप अगर आ रहे हो यूएई में, दुबई में आना चाहते हो दोस्तों, तो आप ये सोच के आओ, ओवर टाइम के हिसाब से बिल्कुल नहीं आना, नहीं तो फिर आप प्रॉब्लम में फंसोगे। मिलता हूँ दोस्तों नए अपडेट के साथ, नई जानकारी के साथ। जो भी मेरे पास नॉलेज था मैं आपके साथ शेयर किया, और जो भी छूट गया होगा चलता वीडियो भर में 4 अंक का कोड आएगा, उस कोड के साथ कमेंट करो, आपका भाई ज़रूर रिप्लाई करेगा। जब तक जय हिंद।